हेलो क्लास थर्ड, तोड़े विल स्टार्ट अन्यू एक्सराइज प्रॉम यॉर बुक, एक्सराइज इस थर्टी फाइब एंड चेप्टे नाइन, मनी, एंड क्वेशन नम्बर फॉर्स्ट इस, एड आप फॉलोईज अमाउंट्स वार कन्वर्टिंग इंटू पैसे, एंड लगरा ना, एक तो हो गया एंड से, जस्ट पहले का और एक हो गया एंड के बाद का, टू अमाउंट्स हो गए, 18 रुपीज, 36 पैसे, एंड 29 रुपीज, 58 पैसे, अब क्वेशन में वो ये कह रहे हैं, जो आपका अमाउंट दिया है, उसे एड तो करना है, बड किस तरह पहले जो अमाउंट दिया, उसको कनवर्टिंग इन्टू पैसे, पैसे में चेंज करना है, देन एड करना है, तो किस तरह से करेंगे, देखें, आपका जो पहले अमाउंट है, उसे लिख लीजे, यहां लेंगवेज में है, आप सिंपल चाओ लिख लीजे, कितना दि सिंबल के साथ लिखेंगे, तो कैसे लिखेंगे, रुपीज का साइन लगाएंगे, देन एटीन, और फिर पैसा किसमे आता है, पॉइंट के बाद, इस तरह से, ओके, एंड नेक्स इस, 29 देखें, रुपीज का साइन लगाएंगे, क्योंकि यह सेकिंड मनी है, 29 रुपीज and 58 पैसे, रुपीज के साइन के साथ, फी पॉइफ आसे नहीं लिखते है, पॉइंट लगातर के, पैसे वाला मॉंट प्उइंट के बाद लिखते हैं, अब क्या करना है, जो आपका अमांट है, इंको क्या करूझे, हम चेंज कर लेंगे, किसमें, पैसे में, तो देखिए, पहला माउंट है आपका 18 रुपीज 36 पैसे बताया है ना लास्ट एक्सराइज में हमने यही पढ़ा था अब देखिए जो पैसे है वो तो पैसे है ही हम चेंज डिस को करेंगे रुपीज यानि कि 18 को तो 18 रुपीज में कितने पैसे हुए 100 रैंकि 18 15 मंटिप्लाइबा है 100 और जो पैसा है उसको हम उसमें एड़ कर देंगे प्लस 36 पैसे अब देखिए यहाँ जैसा कि आपको बताया है जिस किसी भी नमबर से मंटिप्लाइब करते हैं इस वाले नमबर में अब यहाँ पर जो नमबर है अगर 1 है और 1 के साथ कितने भी 0 लगे हुए है तो आपको जो नमबर है वो as it is same आ जाएगा 18 बट 1 के साथ जितने भी 0 होंगे वो 0 इसमें add हो जाएगे रखिए किस तरह से आप 18 का टेबल भी इड़ कीजिए 18 0s आ 0 18 0s आ 0 18 बंस आ 18 then plus 36 इसको करेंगे तो कितने आएगा 0 देखिए यहाँ add करेंजे आप ठीक है यह देखिए 18 100 and 36 देखिए बंस की वाल्यू 6 है तो वो इज़री आएगी न 0 के नीचे इससाइड मत लिख दीजेगा add करेंगे 6 plus 0 6 3 plus 0 3 8 plus 0 8 and 1 plus 0 1 कितने पैसे आए 1,836 पैसे चले यह वाला amount हमने पैसे में चेंज कर लिया अब next amount है इसको चेंज कर लिए देखिए next amount कितना है 29 रुपीज and 58 पैसे इसको चेंज करेंगे 58 आपका ओर्ड़ी पैसे में है अब 29 को 29 multiply by 100 क्योंकि पैसे में चेंज कर गा है plus 58 पैसे अब 29 का multiply and 100 में चेंगे तो कितना है न जैसा यह भी ऊपर बताया था 2900 प्लस 58 अब यह amount भी पैसे में होगे यह भी पैसे में होगे बिन दोनों को आपस में add कर लिए 2900 and 58 8 पैसे 08 5 प्लस 0 5 9 प्लस 0 9 and 2 प्लस 0 2 तो कितना है यह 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 दोनों को हमने पैसे में चेंज कर लिए अब हम क्या कर देंगे प्रस्ट है आपका 2, 3 and plus 1 अब आपका homework यह है, आपको size 35 का question number first, इसी तरह अपनी notebook में करना है. In the next class, we will learn next question. Till then, bye-bye.